हेलो स्टूडेंट्स, आज 12 सितंबर 2021 एट लास्ट NEET एग्जामिनेशन ख़त्म हुआ। मैं आशा रखता हूँ सभी का एग्जामिनेशन बहुत ही अच्छा हुआ होगा। तो यहाँ पे मैं कुछ आज जो सवाल आए थे तो उसका कुछ जवाब लेके मैं आया हूँ। मैं एक्सप्लेन करूँगा कि उसका आंसर्स क्या होगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। एक सवाल आज आया था कि in a cross between a male and female both heterozygous for sickle cell anaemia gene, okay. तो एक मेल और female sickle cell anaemia gene के लिए हेटेरोजाइगस है, what percentage of the progeny will be diseased, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि जो सिकल सेल एनीमिया है वो ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज है। तो जो नॉर्मल जीन है उसको हम लोग पकड़ते हैं एच बी ए, और जो डिजीज के लिए जो रिस्पॉन्सिबल जीन है या म्यूटेंट जीन उसको हम लोग क्या पकड़ते हैं, H B S sickle cell anaemia के लिए, है ना। तो husband and wife, male और फीमेल, मेल और फीमेल दोनों हेटेरोजाइगस है, मतलब उन लोग का, उन लोग का जीनोटाइप क्या होगा, H B A H B S, okay. So H B A H B S, ये रहा मेल का जीनोटाइप, फीमेल का भी सेम, दोनों ही कैरियर है या हेटेरोजाइगस है, H B A H B S female. अब गैमेट्स क्या बनेंगे, मेल बॉडी में दो प्रकार के गैमेट बनेंगे, H B A H B S, female में भी सेम होगा, ऑटोसोमल है ना, autosomal recessive, H B H B A H B S. अब देखते हैं क्रॉस में क्या होगा, H B A H B A, मतलब ये होगा नॉर्मल चाइल्ड, ओके। ये वाला गैमेट के साथ अगर ये वाला गैमेट फ्यूजन होता है तो क्या होता है, H B A H B S, मतलब ये हो जाएगा कैरियर, यानी इन लोग इनका पेरेंट जैसा है, दोनों ही हेटेरोजाइगस, तो ये भी हो गया हेटेरोजाइगस। अब आते हैं ये गैमेट के साथ ये गैमेट, यानी H B A H B S, ये भी हो गया कैरियर या हेटेरोजाइगस। अगर ये गैमेट के साथ ये गैमेट फ्यूज करता है तो क्या हो जाता है, H B S H B S, यानी ये जो म्यूटेंट एलील है, ये म्यूटेंट एलील आ गया होमोजाइगस कंडीशन में, तो ये हो गया डिजीज्ड, ओके। तो सिकल सेल एनीमिया से अफेक्टेड कौन होगा, सिर्फ ये वाला जो बच्चा है, यानी चार में से सिर्फ एक, यानी 25%, ठीक है। तो ऑप्शन था 100%, 50%, 75%, 25%, तो आंसर इसका होगा 25%, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ओके। आते हैं और एक सवाल पे। <clears throat> Which of the following RNAs is not required for the synthesis of protein? Protein synthesis के लिए कौन सा आरएनए जरूरत नहीं है? S I R N A, M R N A, option 3 में था टी आर एन ए यानी ट्रांसफर आरएनए, ऑप्शन 4 में था राइबोसोमल आरएनए। मेरे चैनल में ऑलरेडी प्रोटीन सिंथेसिस या ट्रांसलेशन के ऊपर जो वीडियो है, अगर आपने वो वीडियो देखा होगा तो आपको पता चल गया होगा कि ये रहता है M R N A, messenger R N A, है ना। मैसेंजर आरएनए में रहता है कोडॉन्स, तीन तीन करके न्यूक्लियोटाइड के कोडॉन कहते हैं ना, तो मैसेंजर आरएनए तो ज़रूरत है, तो ये तो ट्रांसलेशन के लिए मास्ट, इसके, इसको छोड़ के तो कभी हो ही नहीं सकता है। एम आरएनए के साथ आके बाइंड करता है कौन? एम आरएनए के साथ आके बाइंड करता है राइबोसोमल सबयूनिट्स। राइबोसोमल सबयूनिट्स बनता है किससे? राइबोसोमल सबयूनिट्स में रहता है राइबोसोमल आरएनए और प्रोटीन्स, है ना, राइबोसोमल आरएनए एंड प्रोटीन। तो राइबोसोमल आरएनए भी जरूरत है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए। और याद कीजिए प्रोटीन सिंथेसिस में और क्या चीज़ जरूरी है? अमाइनो एसिड्स। अमाइनो एसिड्स के कैरी करके कौन लाता है? राइबोसोमल सबयूनिट के जो लार्जर सबयूनिट है उसमें क्या होता है, ऐसा E site, P site, A site रहता है ना, E site, P site, A site. यहाँ पे आके कौन बैठता है? ऐसे करके टी आर एन ए आके बैठता है ना। ट्रांसलेशन का वीडियो जाके एक बार देख लेना। टी आर एन ए का नाम क्यों टी आर एन ए है? ट्रांसफर आरएनए। वो ऐसे अमाइनो एसिड के पकड़ के, अमाइनो एसिड को पकड़ के लाता है। तो अमाइनो एसिड को ट्रांसफर करने के लिए टी आर एन ए भी जरूरी है। मतलब M R N A, T R N A and M R N A, T R N A and R R N A, these three are required for translation. तो इसका जरूर आंसर क्या होगा? एस I R N A, क्योंकि पूछा गया था which of the following R N A is not required for the synthesis of protein. Protein synthesis में किसका जरूरत नहीं है? एस I R N A का जरूरत नहीं है, तो इसका आंसर होगा एस I R N A, ठीक है। Next, if adenine, if adenine makes 30% of the DNA molecule, इसका भी वीडियो मेरे चैनल में है, जाके चारगाफ्स रूल का वीडियो देख लो, मेरे चैनल में जाके, अ, वीडियोस में जाओ, वहां पे मिल जाएगा चारगाफ रूल का video. If adenine makes 30% of the DNA molecule, अगर डीएनए में एडेनिन 30% रहता है, adenine makes 30% of DNA molecule, what will be the percentage of thymine? Thymine का परसेंटेज क्या होगा? गुआनिन का परसेंटेज क्या होगा?
साइटोसिन का परसेंटेज क्या होगा? चार ठो ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन देखने का जरूरत नहीं है, ऐसे ही निकल जाएगा। हम लोग को पता है according to Chargaff rule in a DNA concentration of adenine will be equal to the concentration of thymine, है ना, क्योंकि डीएनए के स्ट्रक्चर में अगर एक स्ट्रैंड में एडेनिन रहता है तो उसको अपोजिट स्ट्रैंड में एडेनिन के साथ थाइमिन का डबल बॉन्ड होता है, गुआनिन के साथ साइटोसिन का ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो डीएनए में अगर एक तरफ एडेनिन रहेगा तो दूसरी तरफ थाइमिन को रहना ही होगा। तो the concentration of adenine will be equal to the concentration of thymine, मतलब एडेनिन 30% बोल दिया गया है, इसका मतलब थाइमिन भी 30% हो गया। तो एडेनिन थाइमिन मिला के हो गया 60%, यानी 100 में से अगर 60% को हम लोग माइनस कर देते हैं तो रहता है 40%। तो डीएनए का बाकी 40% कौन होगा? डीएनए का बाकी 40% होगा गुआनिन एंड साइटोसिन। अब गुआनिन और साइटोसिन का परसेंटेज भी इक्वल रहता है, है ना, G, concentration of G equal to the concentration of C. तो 40% दोनों को मिला के दोनों इक्वल है तो क्या होगा 20% 20%। तो ऑप्शन में जिसमें होगा थाइमिन 30%, गुआनिन 20%, साइटोसिन 20%, वही सही आंसर होगा। ठीक है, तो चलिए ये वाला आंसर हो गया। Next, <clears throat> which of the which is the only enzyme that has uh, capability to catalyze initiation, elongation and termination in the process of transcription in prokaryotes. Transcription in prokaryotes के ऊपर भी मेरे चैनल में वीडियो है, वो वीडियो देखने से ये भी आंसर आपको एकदम आसानी से करके आना चाहिए था। Which of the only enzyme, which is the only enzyme that has the capability to catalyze initiation, elongation and termination in the process of transcription in prokaryotes. Transcription in prokaryotes का वीडियो देख लो। ऑप्शन में क्या क्या है? ऑप्शन में है डीएनएज, डीएनएज। ऑप्शन टू में क्या है? DNA dependent DNA polymerase. Option three में क्या है? DNA dependent RNA polymerase. Option चार में क्या है? DNA ligase. देखिए डीएनए पॉलीमरेज तो डीएनए का जो पॉलीमर वो बनाने में हेल्प करेगा, यानी रेप्लिकेशन में काम आता है, तो ये तो कभी भी नहीं होगा। डीएनए लाइगेज क्या करता है? ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स को जोड़ने में हेल्प करता है, तो ये भी रेप्लिकेशन में काम आता है, नहीं होगा। डीएनएज, डीएनएज क्या करता है? डीएनए को तोड़ने में हेल्प करता है, तो ये भी नहीं होगा। एक ही एकदम आसान सा सवाल था, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। अब इस आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम को डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज क्यों कहा जाता है? क्योंकि डीएनए जो स्ट्रैंड रहता है ना, ट्रांसक्रिप्शन के वक्त क्या होता है, डीएनए स्ट्रैंड का बीच में जो हाइड्रोजन बॉन्ड है वो टूट जाता है, तो उसमें ऐसा ट्रांसक्रिप्शन बबल फॉर्मेशन होता है ना, डीएनए स्ट्रैंड में ऐसा ट्रांसक्रिप्शन बबल होता है ना, तो ट्रांसक्रिप्शन बबल जब होता है तो डीएनए का जो न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है उसी को कॉपी करके तो आरएनए का स्ट्रैंड बनता है, है ना। तो आरएनए में जो न्यूक्लियोटाइड्स आता है वो किसके बेसिस पे आता है, किसके ऊपर डिपेंड करके आता है? डीएनए में जो न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है उसके ऊपर डिपेंड करके आरएनए चेन बनता है। इसलिए यहाँ पे जो पॉलीमरेज एंजाइम काम करता है, यहाँ पे जो आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम काम करता है उसको हम लोग बोलते हैं डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज, क्योंकि ये आरएनए पॉलीमरेज डीएनए के ऊपर डिपेंडेंट है। किस लिए? डीएनए के जो सीक्वेंस है उस सीक्वेंस के ऊपर वो डिपेंडेंट है, इसलिए ये एंजाइम का नाम है डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। ठीक है, तो इसका आंसर होगा डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। ये भी आसान सवाल था। Next, the fruit fly has 8 chromosomes, ये हम सभी को पता है। अगर हम लोग सेक्स डिटर्मिनेशन पढ़ चुके हैं इन ड्रोसोफिला, तो हमें पता है कि ड्रोसोफिला का, ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर का डिप्लॉयड क्रोमोसोम नंबर है 8, जिसमें से 6 ठो है ऑटोसोम और 2 ठो है सेक्स क्रोमोसोम। तो सवाल क्या है यहाँ पे? सवाल है the fruit fly has 8 chromosomes in each cell. During interphase of mitosis, if the number of chromosomes at G1 phase is 8, what would be the number of chromosomes after S phase? Okay, cell cycle draw कर लेते हैं, सेल साइकिल ड्रॉ कर लेते हैं। ये होता है M phase, ये हो गया G1 phase, S phase and G2 phase. M phase, G1 phase, S phase, G2 phase. सवाल क्या है? सवाल में बोला गया है कि ड्रोसोफिला में 2n number equals to 8 है G1 phase में, तो S phase में क्रोमोसोम नंबर क्या होगा? ऑप्शन क्या है? ऑप्शन है 32, ऑप्शन 2 है 8, ऑप्शन 3 है 16, ऑप्शन 4 है 4। देखिए सबसे बड़ा जो बात है वो है कि जी वन फेज में हमें क्रोमोसोम तो दिखेगा ही नहीं, क्योंकि जी वन फेज में क्रोमोसोम कौन से फॉर्म में आ जाता है? क्रोमाटिन फाइबर के फॉर्म में आ जाता है। लेकिन अगर हमें जी वन फेज में क्रोमाटिन फाइबर को क्रोमोसोम में कन्वर्ट कर सकते हैं तो वो क्रोमोसोम्स कैसा दिखेगा? वो क्रोमोसोम्स हमें दिखेगा ऐसा, यानी सिंगल क्रोमाटिड वाला क्रोमोसोम। ठीक है, जी वन फेज में अगर 8 क्रोमोसोम्स है तो हमें ऐसा 8 ठो क्रोमोसोम देखने मिलेगा। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। ठीक है, जी वन फेज में। एस फेज में क्या होता है? एस फेज में डीएनए डबल होता है, डीएनए सिंथेसिस होता है। तो उससे क्या होता है, अगर हम लोग क्रोमोसोम फॉर्म में इसको देखते तो जी वन फेज में अगर क्रोमोसोम ऐसा देखने में होता, यानी एक एक क्रोमोसोम में एक एक क्रोमाटिड है, एस फेज अगर खत्म हो जाता है तो क्या होता है, ये क्रोमाटिड डबल हो जाता है। और एक बार बोलता हूँ, हमें क्रोमाटिड फॉर्म में नहीं दिखेगा। अगर हम लोग क्रोमाटिड फॉर्म में उसको ला सकेंगे तो ऐसा दिखेंगे। एस फेज में डीएनए डुप्लीकेशन होता है, तो एस फेज के बाद क्रोमोसोम्स ऐसा देखने में होगा। हर एक क्रोमोसोम में देखो क्रोमाटिड का नंबर बढ़ गया, तो क्रोमाटिड का नंबर बढ़ने से क्या हम लोग बोलेंगे क्रोमोसोम बढ़ गया? नहीं, क्रोमोसोम हम लोग काउंट किससे करते हैं? क्रोमोसोम क्या हम लोग क्रोमाटिड के नंबर से करते हैं? नहीं, क्रोमोसोम काउंट होता है हमेशा, जान लो, नंबर ऑफ सेंट्रोमियर से। ये वाला है सेंट्रोमियर, तो यहाँ पे सेंट्रोमियर का नंबर नहीं बढ़ा है। सेंट्रोमियर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ ही सेंट्रोमियर है। किसका नंबर बढ़ा है? क्रोमाटिड का नंबर बढ़ा है या डीएनए का नंबर डबल हुआ है। इससे क्रोमोसोम का नंबर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसका आंसर ऑब्वियसली होगा ऑप्शन टू यानी आठ। ठीक है, तो इसमें आठ क्रोमोसोम ही रहेगा एस फेज के बाद भी। ओके चलो और एक सवाल में आते हैं सेंट्रल डॉगमा का। ये भी देखो मेरे वीडियो में जाके एकदम सबसे पहला जो वीडियो है, एकदम फर्स्ट वीडियो, वो वीडियो अगर हम लोग देख चुके होंगे तो ये इसका आंसर भी हम लोग आज ठीक ही करा करके आएंगे। डीएनए लिखा है, फिर यहाँ पे लिखा है एमआरएनए, फिर यहाँ पे लिखा है ऑप्शन डी, यहाँ पे लिखा है सी, यहाँ पे लिखा है बी और यहाँ पे ऐसे करके लिखा है ए। तो बोला गया है ए बी सी डी, ये सब क्या है बोल के चार ऑप्शन है। हमें पता होगा कि ये सेंट्रल डॉगमा का फिगर दिया हुआ है। डीएनए से बनता है एमआरएनए, एमआरएनए से क्या बनता है? एमआरएनए से बनता है ट्रांसलेशन होके प्रोटीन। ठीक है, तो डी हो गया प्रोटीन। अब हम लोग जानते हैं कि डीएनए का डीएनए खुद को भी बना सकता है एस फेज में। अभी पिछले सवाल में देखा ना कि एस फेज में डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, तो डीएनए से जो डीएनए बनता है वो प्रोसेस का नाम क्या है? तो ऑप्शन ए क्या होगा? ऑप्शन ए होगा रेप्लिकेशन। डीएनए से एमआरएनए बनता है, प्रोसेस का नाम क्या है? ट्रांसक्रिप्शन। और एमआरएनए से प्रोटीन बनने का प्रोसेस का नाम क्या है? ट्रांसलेशन। ठीक है, तो ए होगा रेप्लिकेशन, बी होगा ट्रांसक्रिप्शन, सी होगा ट्रांसलेशन, डी होगा प्रोटीन। तो ये एकदम आसान सवाल था, सेंट्रल डॉगमा का वीडियो देखने से ये हमें ठीक करके आना चाहिए। ओके चलिए और एक सवाल को लेके यहाँ पे डिस्कशन चालू रखता हूँ। Which of the following is a correct sequence of steps in PCR, polymerase chain reaction? Polymerase chain reaction PCR, इसमें साइकिल्स होता है ना, एक साइकिल, दो साइकिल, तीन साइकिल, बहुत सारा साइकिल हो सकता है, लेकिन हर साइकिल में तीन स्टेप रिपीटेशन होता है। अगर ऐसा डीएनए है तो याद करो डीएनए को पहले हीट देके अराउंड 90 टू 95 डिग्री सेल्सियस का हीट देके डीएनए को ऐसे सिंगल स्ट्रैंडेड कंडीशन में लाया जाता है। तो इस स्टेप को हम लोग क्या कहते हैं? हम लोग कहते हैं डीनेचुरेशन, है ना। डीनेचुरेशन के बाद क्या होता है? डीनेचुरेशन के बाद डीएनए में आरएनए प्राइमर को ऐड किया जाता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? प्राइमर एनीलिंग, है ना, प्राइमर एनीलिंग। इसके बाद के स्टेप में क्या होता है? प्राइमर एनीलिंग के बाद मैं यहाँ पे फिर फिगर ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ, मैं इस पे ही दिखा रहा हूँ। इसके बाद क्या होता है? ये प्राइमर को एक्सटेंशन किया जाता है, तब तो जाके नया डीएनए बनता है। तो फर्स्ट स्टेप होता है डीनेचुरेशन, सेकेंड स्टेप होता है एनीलिंग या प्राइमर एनीलिंग, थर्ड स्टेप क्या होता है? एलोंगेशन।
या एक्सटेंशन, एक्सटेंशन ऑफ प्राइमर। तो पहला step denaturation, second step annealing, third step extension of primer, ठीक है। तो ये कुछ सवालों का जवाब मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया। बाकी सवालों का जवाब अगर चाहिए तो मुझे व्हाट्सअप कर दो या नीचे कमेंट सेक्शन में जाके लिखो, वो सब मैं लेके आऊँगा बाद में, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, चलो।